स्थीती सम्हानले के लिए लगातार काम करते रहें इसे जिले में अन्य लोगों का होसला भी बढ़ा और आपसे प्रेणा भी मिली बहुत से ऐसे हैं जो कई कई दिनों तक कुछ प्रात्फिकता दी है अभी आपसे मैं कई साथियों से अपने अनुभव सुनने का मुझे आफ़सर मिला वैसे मेरे सामने काफी लोग हैं लेकिन हर एक को तो संबव नहीं हुआ है लेकिन हरे के पास कुछ से कुछ नाया था कुछ से कुछ इनोवेटिव था और अपने तरीके से रास्ते खोजे थे और सफलता के लिए यही सबसे बड़ा काम का होता है कि आप मुल्भूत विचार को कितना लोकलाइज बना करके सेट तरके उसका उप्योग करते हैं कई अच्छे इनोवेटिव प्रया था जिन लोगों का आज बात करने का मोका नहीं मिला है उनके पास भी बहुत कुछ होगा मेरा आप सबसे आगर है का बिना संकोच आपको लगता है कि जो चीज आपने अच्छी की है अच्छे डंक से की है वो मुझे जुरूर भेजिये लिख करके मेरे तक पहुचाईए और मैं इसका अन्य जिलों में उप्योग कैसे हो इसकी जरूर चिंता करूँगा क्योंकि आपकी मेहनत आपके इनोवेशन आएगी और इसलिए मैं आपसे इंतजार करूँगा कि आप अपनी कुछ चीजे जुरूर मुझे मरे से सहर करिए आपके हर प्रयास की मैं भूरी भूरी प्रसमसा करता हूँ सराना करता हूँ साथियों हमारे देश में जितने जिले हैं कुतनी ही अलग-अलग चुनोतियां भी हैं एक तरह से हर जिले के अपने अलग चैलेंजी हैं आप अपने जिले के चैलेंजी को बहुत बहतर तरीके से समझते हैं और इसलिए जब आपका जिला अगर जितता है तो मतलब देश जितता है जब आपका जीला कोरोना को हराता है तो देश कोरोना को हराता है अन्य इसलिए जीले का मिजाज गाउं गाउं में एक मेसेज कि मेरा गाउं मैं कोरोना मुक्त रखूंगा मेरे गाउं में मैं कोरोना को प्रवेश्ट नहीं करने दूँगा ये गाउं के लोग संकर्ब लें और गाउं के लोग जिस प्रकार से विवस्ताय करते हैं मैं तो हराम था पिछले बार जब कि ये कालखन था और पता नहीं था कि इस स्थिति में कैसे करना फिर भी हमने गाउं में एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए कोई लोगडाउन नहीं लगाया था और मज़ा यह है कि खेतों में गाउं के लोग काम करते थे तो खेत में भी सोशल डिस्टन्सिंग के साथ खेती के काम शुरू किये थे पिरली बार आपको याद होगा मतलब हमारे गाउं कितनी तेजी से संदेश को पकड़ भी लेते हैं और अपनी जरूरत के हिसाब से उसको बोडिफाई करके पका कर लेते हैं गाउं की यह ताकत है मैंने देखा है आज भी कई गाउं ने अपने हाँ आना जाना सब बहुत अच्छे रंग से मैनेज किया है गाउं की जरूरत के लिए एक या दो लोग बाहर जाते हैं चीजे लेकर के आते हैं गाउं में बार देते हैं और गाउं में से कोई मेवान भी आये तो उसको पहले बार रखते हैं गाउं की अपनी एक ताकत होती है उस ताकत का अपना उप्योग होता है और मैं साथ के कहना चाहूँगा कि कोरोना के खिलाफ इस उद्ध में आप सब लोग एक बहुत महत्वपण भूमी काम है आप एक तरह से इस युद्ध के फिल कमांडर है जैसा कि किसी भी युद्ध में होता है फिल कमांडर बड़ी योजना को मुर्त रुप देता है जमीन पर उस लड़ाई को लड़ता है परिस्तित्री के अनुसार निल्णे लेता है आप सब भारत की इस लड़ाई के महत्वपण फिल कमांडर के रूप पर आज नेतरुत्व समाल रहे और इस वाइरस के खिलाफ हमारे हत्यार क्या है हमारे हत्यार है लोकल कंटेन्मेंट जोन्स एग्रेसिव टेस्टिंग और लोगों तक सही और पूरी जानकारी हॉस्पिटल्स में कितने बेड़ उपलब्द हैं कहां उपलब्द हैं कि जानकारी आजानी से उपलब्द होने पर लोगों की सहुलियत बढ़ती है इसी तरह काला बाजारी पर लगाम हो ऐसे लोगों पर सक्त कारिवाई हो या फ्रंट लाइन वर्कर्स का मोरल हाई रकर उन्हें मोबिलाइज करना हो एक फिल कमांडर के रूप में आपके प्रयांफ पूरे जिले को मजबुति देते हैं फ्रंट लाइन वर्कर्स को आपके कंडक्ट और एक्षन से हमेशा प्रिरणा मिलती है उनका भरोसा और बढ़ता है मैं आपसे एक और बात कहना चाहूंगा अगर इसलिए अगर आपको कहीं लगता है कि सरकार द्वारा बनाई पॉलिसी में ने जीना सर पर किसी इनोवेशन की जरुवत है उस इनोवेशन में से पॉलिसी को ताकत मिलेगी तो मेरा आपको खुली छूटे आप जुरुर कीजिए अगर ये इनोवेशन आपके जिले की सानिय जरुरतों के हिसाब के है तो उसे उसी हिसाब में करिए अगर आपको लगता है कि आपने जो इनोवेशन किया है वो पूरे प्रदेश के लिए या पूरे देश के लिए बेनिफिशन है तो उसे सरकार तक भी पहुँचाईए अगर आपको अपने अनुभवों से तेजी से बदलती परिस्तितियों के हिसाब से पॉलिसीज में किसी सुधार की जुरुत लगती है तो उसका भी फिडबेक जरुर पहुँचाईए बिना संकोच पहुँचाईए क्योंकि ये लड़ाई ऐसी है कि हम सम मिल करके सोचेंगे सम मिल करके नई नई चीजे ले आएंगे तब जाकर क्या हम कर पाएंगे साथियों आपके जीले की सफलता बाकी जीलों के लिए एक उधान बन सकती है उनकी भी मदद कर सकती है कोरोना से निपटने के लिए जो भी best practices हैं उनको भी हमें adopt करते चलना है आपके बहुत से साती ऐसे जिलों में होंगे जहां कोरोना संक्रमाण पिक पर पहुँचने के बाद अब कम हो रहा है उनके अनुभवों से सीख कर आप अपने जिलों में अपनी रणदिती को और मजबूत करते रहेंगे तो कोरोना के खिलाब लड़ाई और आसान होगी साथ्यों इस समय कई राज्यों में कोरोना संक्रमाण के आँकड़े कम हो रहे हैं कई राज्यों में बड़ भी रहे हैं कम होते आँकड़ों के बीच हमें ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूत है बीते एक साल में करीब करीब हर मिटिंग में मेरा यही आगरा रहा है कि हमारी लड़ाई एक जीवन बचाने की हैं हमारी जिम्मेदारी संक्रमन को फैलने से रोकने की भी है और ये तभी संभव है जब हमें संक्रमन की स्केल की सही जानकरी होगी टेस्टिंग, ट्रैकिंग, आइसोलेशन, ट्रीट्मेंट और कोविड एप्रोप्रेट बिहेवियर इस पर लगातार बल देने रहना जरूरी है कोरोना की इस दूसरी वेव में, अभी गरामीर और दुर्गम छेत्रों में हमें बहुत ध्यान देना है इसमें फिल्ड में बिताया हुआ आप सभी का अनुभव और आपकी कुशलता ये बहुत कामाने वाली है हमें गाउं गाउं में जागुता भी बढ़ानी हैं और उन्हें कोविड के इलाज की सुविधाओं से भी जोड़ना है बढ़ते हुए केसों के और संसाधनों की सिमाओं के बीच लोगों की अपेक्षाओं को उचीत समाधान देना हमारी सबसे बड़ी प्राक्षिक्ता है सारी चुनोतियों के बीच समाध के सबसे निचले छोर पर खड़े व्यक्ति का चहरा ध्यान में रखते हुए हमें काम करना है उसका कोष्ट दूर हो उसको मदद मिले हमें ऐसी व्यवस्ताओं को और मजबूत करना है इस बहुत बड़े वर्ग तक जब प्रशासन का एक भी व्यक्ति पहुचता है तो या उससे संपर करता है उसकी बात सुनता है तो उससे बहुत बड़ा विश्वास जगता है बिमारी से लड़ने की उसकी ताकत प्रशासन के लोग अक्सिमेटर लेकर जाते हैं दवाएं लेकर जाते हैं तो उसकी खोज खबर लेते हैं तो उस परिवार को संबल मिलता है क्या हम अकेले नहीं हैं साथियों कोवीड के अलावा आपको अपने जीले के हर एक नागरित की इज ऑफ लिविंग का भी ध्यान रखना है हमें संक्रमन को भी रोकना है और दैनीक जीवन से जुड़ी जरूरी सप्लाई को भी बे रोट टोक चलाना है इसलिए स्थानियस तरपर कंटेन्मेंट के लिए जो भी गाइडलाइज जारी की गई है उनका पालन कराते सबैं इस पर भी गौर करना है कि गरीब को परिशानी कम से कब हो किसी भी नागरिक को परिशानी ना हो साथ क्यों पी-म केर्स के माध्यम से देश के हर जिले के अस्पतालों में अक्सिजन प्लांट लगाने पर तेजी से काम किया जा रहा है कई अस्पतालों में ये प्लांट काम करना शुरू भी कर जब भी चन्निगर काम ने सुना कितना बेनिफिट हुआ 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 और इसलिए आप से मेरा आगरह है कि जिस भी जिलों को ये प्लांट एलोट होने वाले हैं वहां हर जरूर तैयारी पहले से पुरी होने पर ऑक्सिजन प्लांट और तेजी से सेट अप हो जाएगे अस्पतालों में ऑक्सिजन मोनिटरिंग कमिटी जितना सही काम करेगी उतना ही ऑक्सिजन का सही इस्तमाब हो पाएगा साथ्यो ठीका करन कोविड से लड़ाई का एक ससक्तमाद्यम है इसलिए इससे जुड़े हर ब्रह्म को हमें मिल करके उसको निरस्त करना है कोरोना के ठीके की सप्लाई को बहुत बड़े स्तर पर बढ़ाने के निरंतर प्यास किये जा रहे हैं वैक्सिनेशन के लेकर व्यवस्ताओं और प्रक्रियाओं को हेल्थ मिनिस्ट्री लगातार स्ट्रीम लाइन कर रही है कोसी ये है कि अगले पंदरा दिन का शेडूल राज्यों को एडवांस में मिल जाए इससे आपको भी पता रहेगा कि जीले में कितने लोगों के लिए वैक्सिन उपलब्द होने जा रही है और आपको किस हिसाब से तैयरी करनी है वैक्सिन बेस्टेज रोकने में जीलास तरपर सही प्रबंदन की भूमिका के बारे में भी आप अच्छी तरह जानते हैं आपके सहयोग से वैक्सिन बेस्टेज पूरी तरह रोक सकती है इतना ही नहीं आप्टिमम यूटिलाइजेशन की दिशा में हम सफलता पुबक आगे बढ़ सकते हैं साथियों ये समय एक प्रशासक के समत ही एक हुमेन रिसोर्स और लॉजिस्टिक मेनेजर के रुपे भी आपकी भूमिकाओ को टेश कर रहा मेडिकल से जुड़ी सप्लाई ही नहीं बलकि आपके जिले में दूसरी जरूरी सप्लाई भी परियापत हो ये बहुत जरूरी है बरसाथ के मोसम में हम सब जानते हैं कि आप जो रोज मर्हा सरकार के कामों में जुड़े होते हैं लेकिन जैसे ही जून मेहना सामने आना सुरू होता है आपका ध्यान मोसम, बारिष, क्या हो सकता है उसमें जाता ही है कापी आपको एटेंशन देना पढ़ता है और इस बार भी बारिस अब सुरू होने जा रही है तो स्वाभाविक आपको बरसात के मौसम की जो चुनोतियां है जो एक्स्ट्रा आपके लिए बरड़न भी होती है जिम्यवारी भी होती है और इसलिए आपको बहुत तेजी से अपनी जरूरतों को मैप करना है और जरूरी प्रबंद करना है अब कई बार तेज बारिस के कारण बिजली चली जाती है और कहीं अस्पताल में बिजली चली गई तो बहुत बड़ा संकट हो जाएगा ऐसे समय तो ये चीजें अभी से हमको सोच नी पड़ेगी है चुनोति बड़ी है लेकिन हमारा होसला उससे भी कल्प के साथ हम देश को इस संकट से भार निकालेंगे अभी करोना के खिलाप आपको जो अनुभों मिलेंगे वो भविष्ट में भी आपके भी और देश के भी बहुत काम आने वाले हैं इन अनुभों का सही इस्तिमाल करके आप आगे भी देश की बड़ी सेवा कर सकते है मुझे विश्वास हैं कि आपके सहयोग से, आपके कुशल नेतृत्व से, आपके कुशल प्रबंदन से भारत कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में मजबूती से आगे बढ़ेगा मुझे खुशी हैं कि आज सभी जोजी राजी से मिटिंग में हैं, उनके सभी मुख्मंतियों ने भी समय निकाला जब कारकम की रचना कर रहे थे, तब लग रहा था कि मुख्मंतियों का समय इसमें व्यस्ता करने की जरूत नहीं है क्योंकि जिले के लोगों से बात करना आता है, वो तो जानते ही थे, लेकिन फिर भी इस विशे के प्रती गंभीता को ले करके, संबेदी संतला को ले करके, मुख्मंतियों भी इसमें जुड़े हैं, ये बहुत ही स्वागत योग्या हैं, मैं सभी आदर्णियों मुख्मंत विश्वास के साथ, संकल्प के साथ, एक-एक गाउं को कोरोना से बचाना है, इस मंत्र को ले करके आप आगे बढ़ें, और तेजी से रिकवरी रेड हैं, तेजी से पॉजिटिव केसों की संख्या बढ़ें, तेजी से टेश्ट जादा हो, एक भी प्रयास न छोड़ें। एक भी प्रयोग न छोड़ें। अपने परिबार जनों के स्वास्त का भी ख्याल रखिएं। और आप जिक्षेत्र को समाल रहे हैं, वहां के एक एक नागरी के स्वास्त को बनाए रखने में, आपका नेतरूत्व काम आए, इसी अपेक्षा के साथ बहुत बहुत भुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुप वामने.